नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका बैंक अकाउंट ICICI bank में है और अगर आप उसकी मोबाइल बैंकिंग यूज़ करते हैं तो आज की video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपनी FD अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। जो भी आपके सेविंग अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है उसका आप कैसे FD बना सकते हैं, वो भी ऑनलाइन। दोस्तों, जो मैं तरीका आपको FD बनाने का बताने वाला हूं उसमें आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। जब भी आप FD बनाते हैं तो आप जनरली एक साल, दो साल या फिर तीन साल इस टाइप से FD बनाते होंगे, लेकिन इसके अंदर कुछ आपको पूरे एक साल की नहीं बनानी, उसमें कुछ दिन एड ऑन कर देने जिससे कि आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। आपको कम से कम छः से नौ परसेंट तक का, आठ परसेंट तक का इंटरेस्ट मिल जाएगा, जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, अगर आप उसी तरीके से अपना FD बनाते हैं तो। तो आज की video के अंदर मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कि आप आई मोबाइल पे ऐप से आईसीआई की जो इंटरनेट मोबाइल बैंकिंग होती है उस मोबाइल बैंकिंग ऐप से आप कैसे FD बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। उसके बाद में आपको आई मोबाइल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जो भी आपने पासवर्ड डाल रखा वो यहाँ पर डाल दीजिएगा। पासवर्ड डालने के बाद में आपका ऐप ओपन हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट एंड डिपॉजिट का, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डिपॉजिट का, और यहाँ पर है ओडी अगेन एफडी, तो इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डिपॉजिट्स, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा ओपन FD, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में जो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से आपको FD बनानी है। सिर्फ दो तीन दिन, चार थोड़े दिन आपको एड ऑन करने और आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ वो आप कंप्लीट कंप्लीट आप देख लीजिएगा। तो चलिए, यहाँ पर अमाउंट है कि आप कितना अमाउंट का FD बनाना चाहते हैं, तो मिनिमम यहाँ पर आप दस हज़ार का FD बना सकते हैं। तो चलिए, यहाँ पर मैंने दस हज़ार डाल दिया। दस हज़ार का कम बनाएंगे तो यहाँ पर नहीं बनता है, ठीक है। ये ऊपर नीचे हो सकता है थोड़ा, तो आप देख लीजिएगा उस हिसाब से। और यहाँ पर है लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बनाते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है तीन सौ नब्बे डेज। जनरली आप वन ईयर का बनाते हैं तो आप कितना बनाएंगे कि अब तीन सौ पैंसठ डेज का बनाएंगे तो उसमें आपको सिक्स पॉइंट वन परसेंट आपको नहीं मिलेगा, आपको इससे भी कम इंटरेस्ट मिलेगा वन ईयर का अगर आप बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर तीन सौ नब्बे डेज का है, है ना, तो थोड़ा पंद्रह डेज इसमें, पंद्रह बीस पच्चीस डेज इसमें ज़्यादा प्लस हो गए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। जैसे भी यहाँ पर थ्री ईयर है, अगर आप इसको छः महीने के लिए बनाना चाहते हैं तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप 180 डेज़ का बना सकते हैं और यहाँ पर आप 60 डेज़ का बना सकते हैं, तीस डेज, उनतीस डेज़ का बना सकते हैं। अगर इससे भी आपको सात महीने आठ महीने इस टाइप से बनाना है तो अदर पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं वन ईयर का, तो यहाँ पर वन ईयर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वन ईयर का आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में मंथ आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कितने टाइम के लिए बनाना है वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा, ठीक है। मैं यहाँ पर वन ईयर डाल देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर है आपको इंटरेस्ट कैसे चाहिए, ऑन मैच्योरिटी मतलब एक साल जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद में आपका मूलधन और आपका जो ब्याज होगा वो एक साथ आपको अकाउंट में मिल जाएगा। अगर आप मंथली सेविंग अकाउंट में लेना चाहते हैं इंटरेस्ट तो इसके ऊपर आपको टिक करना है। क्वार्टरली लेना चाहते हैं तीन महीने से तो इसके ऊपर आपको टिक करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है ऑटो रिन्यू, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि जैसे ही एक साल कंप्लीट हो जाए और वापस एक साल के लिए मेरी ऑटोमेटिक FD बन जाए तो आपको यहाँ पर ऑन ही रखना है। अगर आप चाहते हैं कि एक साल के बाद में मेरा कोई भी ऑटो रिन्यू नहीं होना चाहिए, जैसे ही एक साल कंप्लीट हो मेरा ब्याज और मूलधन मेरे बैंक अकाउंट में आ जाना चाहिए, तो आपको इसको बंद कर देना है, ठीक है। ऑफ आपको कर देना है जिससे आपकी ऑटो रिन्यू नहीं होगी, ठीक है। सारे फंक्शन आप देख लीजिएगा, जब भी आप FD बनाएंगे तब बहुत काम आएंगे आपके। यहाँ पर है नॉर्मल FD और यहाँ पर है सीनियर सिटीजन, जो बुजुर्ग लोग हैं उनके लिए ऑप्शन है। अगर बुजुर्ग लोग हैं तो यहाँ पर आपको सीनियर सिटीजन सेलेक्ट करना है, इस पर ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है। और नॉर्मल FD जो हम लोग बनाते हैं वो नॉर्मल ही बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं शॉर्ट टर्म में आपको कम ब्याज मिलेगा, लॉन्ग टर्म में आप देख सकते हो यहाँ पर मैक्सिमम आठ परसेंट तक भी मिल जाता है अगर आरबीआई रेपो रेट बढ़ाता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा सबसे ज़्यादा मिल रहा है अभी तीन सौ नब्बे पे, तो इसके ऊपर हम क्लिक कर लेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर मुझे ऑन मेच्योरिटी पे ही चाहिए मुझे ब्याज जो भी है वो यहाँ से आप चेक कर लीजिए, अमाउंट आप चेक कर लीजिए। उसके बाद में यहाँ पर ऑटो रिन्यू मुझे नहीं करना है, अगर आपको करना है तो यहाँ पर ऑन के बटन पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है, डिटेल अगेन आपको चेक कर लेना है, फिर आपको यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपकी FD अकाउंट बन चुका है, ठीक है। और उसके बाद में आपको होम पेज पर आ जाना है, आपका FD बनकर रेडी हो चुका और आपको मैसेज भी आ जाएगा। सॉरी गाइज, मैसेज मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर अकाउंट एवं डिपॉजिट पर क्लिक करना है और यहाँ पर डिपॉजिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। जो भी आपने FD बना रखी होगी वो यहाँ पर शो करेगी, ठीक है।
तो इसका अगर डिटेल देखना चाहते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितना इंटरेस्ट मिलेगा, कितना FD बनाया है, कब maturity date कंप्लीट होगी और जो कितना ब्याज मिलेगा। तो यहाँ पर आपको दस हज़ार छः सौ अड़सठ आपको मिलेगा एक तीन सौ नब्बे डेज़ के बाद में। तो इस टाइप से आप अपना FD अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। जब चाहे आप इसको ब्रेक भी कर सकते हैं, यानी इसको तोड़ भी सकते हैं। इसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा, तो आप उसे भी देख सकते हैं और अपनी FD जब चाहे इसको ब्रेक भी कर सकते हैं। आई होप इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी।